हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और साथ ही आप अपने बोर्ड्स और नीट का प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो बोर्ड्स और नीट के प्रिपरेशन के लिए अगर ह्यूमन रिप्रोडक्शन का क्लास आप लोग चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि यहां हम लोग parturition को आज एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। ठीक है, तो parturition क्या होता है ये जानेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किए बिना मत जाइएगा, और अगर आप लोगों को लगता है कि ये दूसरे के लिए भी नॉलेजेबल है, दूसरे फ्रेंड्स के लिए भी आपके नॉलेजेबल है, तो इसको शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि parturition क्या है। तो parturition का मतलब क्या होता है? parturition में बेसिकली delivery होता है फुल्ली फॉर्म्ड फीटस का। It is the delivery of, delivery of किसका delivery होगा? फुल्ली फॉर्म्ड फीटस का। ठीक है, तो फुल्ली फॉर्म्ड जो फीटस है उसके delivery को ही हम लोग क्या बोलते हैं? parturition। और parturition ऐसे ही नहीं हो जाता है, होता है ये कब? तो आपको पता है at the end of nine month, यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर में ये होता है, थर्ड ट्राइमेस्टर में ये होता है। लेकिन जरूरी नहीं है कि इसी पीरियड में parturition हो। देखिए, ऐसा नहीं है कि नाइन मंथ एकदम फिक्स कर दिया गया है कि नौवां महीना जैसे ही खत्म होगा बच्चा डिलीवर हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पे कंडीशन है कि फीटस जब भी डेवलप हो जाए, प्लेसेंटा जब भी कंप्लीटली मैच्योर हो जाए, तभी जाकर के बच्चा डिलीवर होगा। अब ये हो सकता है कि नौ महीने के पहले भी हो, या फिर ये भी हो सकता है कि नौ महीने के बाद भी हो। अगर delivery पहले होता है, ठीक है, before this period, before this period and after this period, after this period, इसको क्या बोलते हैं हम लोग? इसको बोलते हैं प्रीमैच्योर delivery, प्रीमैच्योर delivery. और एक होता है पोस्ट मैच्योर delivery. तो दो बातें हैं यहां पे, नौ महीने के पहले भी बच्चा डेवलप हो सकता है, नौ महीने के बाद भी बच्चा जो है वो डिलीवर हो सकता है। अब delivery के दौरान होता क्या है, हम लोग को ये जानना है। तो आपको याद रखना है कि delivery के दौरान होता यह है कि प्लेसेंटा हम लोग जान रहे हैं, ठीक है, तो ये जो प्लेसेंटा है, इस प्लेसेंटा से एक हार्मोन निकलता है, उसका नाम है रिलैक्सिन। और इसी पीरियड के दौरान पार्ट डेवलप, जब भी parturition होगा उसी पीरियड के दौरान एक और हार्मोन रिलीज होता है, ये प्लेसेंटा से रिलीज हो रहा है। अब मदर जो है, मदर्स पिट्यूटरी, तो मदर का जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसका जो पोस्टीरियर पार्ट है, ठीक है, कौन सा, कौन सा पार्ट हो गया, पोस्टीरियर पार्ट, उससे भी एक हार्मोन रिलीज होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो ये जो ऑक्सीटोसिन है ये मदर के पिट्यूटरी से, पोस्टीरियर पिट्यूटरी से निकला, ठीक है, और प्लेसेंटा से क्या निकला, रिलैक्सिन। इन दोनों का combined action is the result of parturition, ठीक है। तो parturition में इन दोनों हार्मोन का अपना अपना रोल है। अब होता क्या है ये देखिए, ऑक्सीटोसिन क्या करता है, ऑक्सीटोसिन जो है ये क्या करेगा, provides mild contraction in the posterior part of, posterior part of uterus. Uterus के पीछे वाला जो पार्ट है, जैसे हम फिगर बनाते हैं हम लोग, ये हो गया यूट्रस, तो इस यूट्रस का ये आगे वाला पार्ट हो गया और ये पीछे वाला पार्ट हो गया। पीछे वाले पार्ट में ये तेजी से कॉन्ट्रैक्शन लाता है। अब समझना है तो इसको कैसे समझेंगे, तो जो ब्र-, हम लोग पेस्ट जो है निकालते हैं, तो पेस्ट निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, पीछे से उसको पुश करते हैं तो आगे से पेस्ट बाहर आता है। जस्ट वही फंडा यहां भी है। होता क्या है कि यूट्रस में पीछे से ऑक्सीटोसिन जो है ये माइल्ड कॉन्ट्रैक्शन लाता है, और कॉन्ट्रैक्शन जब ये लाएगा तो इसी कॉन्ट्रैक्शन की वजह से बच्चा आगे की तरफ एक्सपेल होगा। लेकिन केवल ऑक्सीटोसिन ये काम नहीं कर सकता है, इसीलिए यहां पे एक और हार्मोन है, उस हार्मोन का नाम है रिलैक्सिन। रिलैक्सिन क्या करता है, रिलैक्सिन जो है ये क्या करेगा, dilates, dilates vagina and cervix opening. Cervix और वेजाइना के ओपनिंग को क्या करता है, ये डायलेट करता है, ठीक है, फैलाता है ये। क्योंकि देखिए सिंपल सा बात है, अगर वेजाइना का होल इतना बड़ा है, बेबी का हेड और बेबी का जो कंधा है वो इतना बड़ा है, तो बताइए इतना छोटा ओपनिंग से ये बच्चा कैसे बाहर आएगा, दिक्कत है यहाँ पे। तो उसी दिक्कत को सॉल्व करने के लिए इन दोनों हार्मोन का बहुत ज्यादा ही क्रूशियल रोल है। तो यही है ऑक्सीटोसिन और रिलैक्सिन का काम। रिलैक्सिन एक और काम करता है, क्या करता है ये, it rotates the fetus, fetus in opposite direction during delivery. Delivery के दौरान ये बच्चे को रोटेट करने में भी हेल्प करता है। कैसे? तो बच्चा जो है बेसिकली कैसे पैदा होता है, तो बच्चे का सर नीचे होता है, पैर ऊपर होता है। लेकिन जब वो बच्चा डेवलप हो रहा होता है यूट्रस में पूरे गेस्टेशन पीरियड के दौरान, उस दौरान बच्चा जो है वो कुछ इस पोजीशन में होता है। बच्चे का ये हेड हो गया और ये पैर वाला चीज हो गया। लेकिन रिलैक्सिन क्या करता है, इसको जस्ट ये 180 डिग्री रोटेट कर देता है।
तो 180 डिग्री जब बच्चा रोटेट हो जाएगा तो बच्चे का सर आ गया आगे नीचे की तरफ और पैर चला गया ऊपर की तरफ। तो इस तरह का काम ये करता है। लेकिन यहाँ पे मदर को बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा पेन भी काफ़ी होता है। तो याद रखिएगा जो डिलीवरी के दौरान जो पेन होता है, तो आपको याद रखना पेन का मेजरमेंट हम लोग डॉल में करते हैं। किस में करते हैं? Doll. Doll is the unit of pain और इसका सबसे छोटा यूनिट है डेल। तो डेल और डॉल जो है smaller and bigger unit of, uh, pain है, ठीक है। तो अप टू 9 डॉल्स का पेन कितना याद रखना है आपको, अप टू 9 डॉल्स का पेन मदर सह सकती है, उसको बोलते हैं हम लोग लेबर पेन। ये क्या हो गया? ये हो गया लेबर पेन। तो इस लेबर पेन को मदर सह सकती है और यही 9 डॉल, डॉल से वैल्यू एक्सीड किया तो मदर जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा, अ, पेन को वो सह नहीं पाती है और उसी समय दम तोड़ देती है, बच्चा यूट्रस में ही रह जाता है। तो आपको याद रखना है ये चीज़ भी। अब क्या होगा कि वेजाइना और, अ, ये जो सर्विक्स है इसको ये रिलैक्सिन जो है वो रिलैक्स कर दिया है, फैला दिया है। सपोज कीजिए आप ये आपका मुंह है, आप उंगली डाल करके इसको खींचने का कोशिश कीजिए। अब जब खींचिएगा तो काफी ज्यादा पेन होगा, एज लाइक पेन वहां भी हो रहा है, ठीक है। और उसी पेन से राहत पाने के लिए ये रिलैक्सिन काम वहां कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, इस तरीके से बेबी डेवलप होगा। हाँ, एक चीज और आप याद रखिएगा, जब भी डिलीवरी होना रहेगा तो वहां पे एक रिफ्लेक्स काम करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स, ठीक है। और यह रिफ्लेक्स कब आता है, जब प्लेसेंटा और फीटस दोनों ही मैच्योर हो चुका है। यही है सिग्नल ऑफ parturition, ठीक है। यही क्या है, सिग्नल ऑफ parturition, ठीक है। तो इस तरीके से बेबी जो है वो डिलीवर होता है, ठीक है। मस्कुलर पेन भी काफी ज्यादा होता है फीमेल के केस में, ठीक है। और फाइनली बेबी क्या हो गया, बेबी इज डिलीवर्ड। और फाइनली जैसे ही बेबी डिलीवर हो जाता है तो बेबी की डिलीवरी होने के बाद प्लेसेंटा को भी यूट्रस से निकाल लिया जाता है। और निकालने के बाद अब तो ऐसा हो गया कि प्लेसेंटा को स्टोर करके भी रखा जाता है ताकि फर्दर किसी भी तरीके का जेनेटिक डिसऑर्डर बच्चे में हो तो उसको ठीक किया जा सके, ठीक है। तो यही कंप्लीट प्रोसेस है parturition का। आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो आप इस चैनल पे बने रहिए, ठीक है। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।